हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? देखिए आज लाई चक्की बनाए हैं। लाई तो आप बहुत बनाए हैं, इस तरीके से चक्की बनाकर एक बार देखें। चक्की बनाने के लिए ढाई सौ ग्राम गुड़ है और ढाई सौ ग्राम ही भुंजा है। गुड़ को इस तरीके से काट लेंगे। सारे गुड़ को इसी तरीके से काट लिए हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें गुड़ डाल देंगे। एक चम्मच पानी डालेंगे, गुड़ को पिघला लेंगे। गुड़ को चलाते हुए पिघला लेंगे। अगर हमारे वीडियो अच्छी लगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आधा चम्मच घी डालेंगे। घी से टेस्ट बहुत अच्छी आती है। इसको पिघला लेंगे। चार इलायची लेंगे, उसको खोल कर डाल देंगे। इलायची का फ्लेवर जब मुँह में आएगी तो बहुत अच्छी टेस्ट लगेगी। इस तरीके से एक बर्तन लिए हैं, उसमें घी लगा लेंगे, इसी में जमा लेंगे चक्की को। घी लगा कर रख देंगे। इसको गरम गरम ही करें, पहले सब चीज़ तैयार कर लें। इस तरीके से नीचे काजू किशमिश डाल दिए हैं। चाशनी को चेक कर लेंगे, एक कटोरी में पानी लेंगे, उसमें डाल कर देख लेंगे। देखिए इस तरीके से चिपचिपी होनी चाहिए। चाशनी हमारी तैयार हो गई है। अब इसमें भुंजा को डाल देंगे, मिक्स करेंगे, अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से ज़रूर बना कर देखें। मकर संक्रांति पर बहुत ही जल्द बन जाने वाली है और ज़्यादा हाथ में गर्म भी नहीं लगेगी। कोई बर्तन में जमा दे इसको। देखिए इस तरीके से सजा लिए हैं, इसी में डाल कर जमा लेंगे। इस तरीके से एक प्लेट लिए हैं, प्लेट से दबा देंगे, हाथों में गर्म नहीं लगेगी। फिर ठंडा होने के बाद हाथों से इस तरीके से दबा देंगे, दबा दबा कर सेट कर लेंगे। देखिए कितना आसानी से चक्की बनकर तैयार होगी। घी लगा दिए थे, देखिए कितना आसानी से निकल भी गई है। देखिए चक्की हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसी तरीके से लाई भी बना सकते हैं। इसी इसी तरीके से सारे चक्की को सेट कर लेंगे। एक कटर लेंगे, इस तरीके से काट लेंगे। बड़े बड़े पीसेस में तो नहीं खाएंगे, तो इस तरीके से काट लेंगे।
बहुत ही आसानी तरीके से कट जाएगी। इस तरीके से काट लेंगे। आप अपने हिसाब से जिस तरीके से पीस बनाना चाहते हैं उस तरीके से बना लें। चाकू से भी कट जाएगी। इस मकर संक्रांति इस तरीके से चक्की ज़रूर बनाएँ। देखिए कितना बढ़िया से सेट हो गई है। ना हाथों में ज़्यादा गर्म लगी और चक्की बनकर तैयार हो गए हैं। देखिए कितना बढ़िया से कट गया है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी फ्रेंड?